हेलो गाइस, गाइस आज की जो वीडियो है वो Generic Elective के ऊपर है। देखो सबसे पहले मैं एक चीज़ बता दूँ, जी होता क्या है, एडवांटेज क्या है जी के, और जी ली देते क्यों है कॉलेज, ठीक है। तो ये सबसे बड़ी सवाल यही रहता है, सबसे बड़ा सवाल कि जी देते क्यों है कॉलेज, ठीक है। तो यहाँ मैं सबसे पहले बात कर लूँ, देखो ये देखो ये यहाँ से यहाँ तक मैं इस, इस लाइन का मतलब बता दूँ। A elective course chosen generally from, from an unrelated discipline subject with the intention to seek explore to other discipline subject. देखो आप एक्सप्लोर करो अदर डिसिप्लिन, फॉर एग्जांपल आप BSc honours zoology, BSc honours, आप ऑनर्स के स्टूडेंट हो, ठीक है। मैं एग्जांपल दे देता हूँ, ऑनर्स में जूलॉजी हो गए, साइंस के स्टूडेंट या मैथमेटिकल वाले, या फिर आप बॉटनी के मान लो, ठीक है। और आर्ट्स की बात करो तो B honours history, B honours geography, Hindi, English, political science, ठीक है। तो ये सारे आपके जो कोर्सेज हैं, आपने मैं एग्जांपल ले लेता हूँ, बी ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस कर रहे हो, ठीक है। तो आप जी एक अदर सब्जेक्ट चूज़ करोगे, मतलब एक पॉलिटिकल साइंस से हटकर कोई दूसरा सब्जेक्ट चूज़ करोगे। अगर आप जूलॉजी को हो तो जूलॉजी आप चूज़ नहीं करोगे जी के अंदर, जूलॉजी से हटकर दूसरा सब्जेक्ट। देखो अगर आपने जी के अंदर वही सब्जेक्ट चूज़ कर लिया तो ये आपकी गलती हो जाएगी, ठीक है। आपको क्या करना है, मतलब आप पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स कर रहे हो तो आपको उस सब्जेक्ट से हटकर, यानी आप जो भी कोर्स कर रहे हो उस सब्जेक्ट से हटकर जी चूज़ करना पड़ता है और आपके इंटरेस्ट के हिसाब से। फॉर एग्जांपल जैसे मैं बीए ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस कर रहा हूँ और मैंने हिस्ट्री एडॉप्ट करी। हिस्ट्री क्यों, मैंने, मेरा इंटरेस्ट था हिस्ट्री में तो मैंने हिस्ट्री एडॉप्ट करी और यहाँ पे मेरा क्या बेनिफिट हुआ, मैंने हिस्ट्री एडॉप्ट करी तो यहाँ पे एक मेरे को, अभी मैं नीचे भी आज बता दूँगा इंटर डिसिप्लिन रिसर्च क्या होती है, अभी मैं नीचे आके बताऊँगा, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे को पॉलिटिकल साइंस नहीं ली मैंने, जबकि जी में क्या ली, हिस्ट्री ली, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अगर आप कोई सा भी कोर्स कर रहे हो, आपके अपने कोर्स से हटकर कोई दूसरा कोर्स लेना होता है जी के अंदर, ये चीज़ याद रखो। अगर आप जूलॉजी ऑनर्स कर रहे हो तो बोटनी लो या जो आपके इंटरेस्ट है, ठीक है, तो आप ये चूज़ कर सकते हो। लेकिन ये चीज़ मैं बता दूँ तो जो आर्ट्स के स्टूडेंट हैं, जैसे एग्जांपल आप बी ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस कर रहे हो तो आप साइंस के कोर्सेज सेलेक्ट नहीं करते, कर सकते जी के अंदर, ठीक है, ये चीज़ें रहती हैं। अब यहाँ मैं नीचे आता हूँ जी के अंदर, तो आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा कि जी आपको अपने कोर्स से हटकर कोई दूसरा सब्जेक्ट लेना पड़ता है, ठीक है। और यहाँ आ course offered discipline subject may be treated as an elective, ठीक है, elective by other discipline subject for viva voce such as activity. देखो मैं यहाँ पे नीचे आ जाता हूँ, जी कौन कौन सी हो, जी कितनी होती हैं यहाँ पे, first second and third and fourth, यानी चार जी होती है हर सेमेस्टर में जी होती है, ठीक है। आपको हर सेमेस्टर जी मिलती है। और एक चीज़ मैं बता दूं, कुछ कॉलेज डी यू के क्या करते हैं, हर सेमेस्टर जी चूज़ करने का ऑप्शन देते हैं, और कुछ कॉलेजेस ऐसे होते हैं जो फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर में ही ऑप्शन देते हैं, यानी ईयरली वाइज देते हैं, और कुछ कॉलेज सेमेस्टर वाइज देते हैं कोर्स चूज़ करने का जी का। अब जिन्हें ईयर वाइज मिल रहा है ईयर वाइज भी चूज़ कर सकते हो, सेमेस्टर है तो सेमेस्टर वाइज भी आप चेंज कर सकते हो। यानी जब भी आपको सेमेस्टर वाइज अगर आपको कॉलेज दे रहा है चेंज करने को तो आप चेंज कर सकते हो अपनी जी। ये चीज़ याद रखो, अगर आपको हिस्ट्री में आपने फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ी और आपका इंटरेस्ट नहीं था तो सेकंड में उसे चेंज कर सकते हो, ठीक है। अब लेकिन एक चीज़ मैं बता दूं, आप जी को चार साल अगर कंटिन्यू करते हो तो ये आपका फ़ायदा होगा पीजी के लिए। अभी नीचे एडवांटेज में अभी मैं आता हूँ बताता हूँ, ठीक है। तो आप जी को चार साल कंटिन्यू कर सकते हो। अब यहाँ बच्चे कहेंगे जी फाइव और जी सिक्स कहाँ है, ये तो है ही नहीं दोनों जी। तो यहाँ मैं बता दूँ, जब आप तीस थर्ड ईयर में आते हो तो आपके पास जी नहीं रहता, ठीक है। लेकिन अभी तो न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अकॉर्डिंग अभी मैं बता दूँगा उसके अकॉर्डिंग क्या चीज़ें हैं, ठीक है। यहाँ मैं एडवांटेजेस की बात कर लेता हूँ। एडवांटेजेस क्या हैं जी कोर्सेज के, देखो explore our new discipline subject, ठीक है। यानी आप पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स कर रहे हो तो आप एक नया सब्जेक्ट ऐड कर सकते हो। अब काफ़ी बच्चे कहते हैं हिंदी ऑनर्स ले लेते हैं, लेकिन उनका इंटरेस्ट नहीं होता हिंदी ऑनर्स में, लेकिन वो जी में जब पॉलिटिकल साइंस ले लेते हैं तो उनका इंटरेस्ट पॉलिटिकल साइंस में होता है, तो अपने इंटरेस्ट के हिसाब से जी में पॉलिटिकल साइंस ले लेते हैं और उनका और अच्छे से मन करता है पढ़ने। जैसे मेरे काफ़ी दोस्त हैं हिंदी ऑनर्स कर रहा है, लेकिन जी में क्या है उसने पॉलिटिकल साइंस ले ली, क्योंकि उसका पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स के अंदर ना, नाम नहीं आया था, तो उसका इंटरेस्ट पॉलिटिकल साइंस के अंदर था, तो लेकिन अब वो उसे अच्छा लगता है पॉलिटिकल साइंस जी में पढ़ना, ठीक है। और यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, इंटर डिसिप्लिन रिसर्च आपकी हो जाती है, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल अब जब आप यार हिस्ट्री को दो साल कंटिन्यू करोगे और पॉलिटिकल साइंस को तीन साल कंटिन्यू करोगे तो डेफिनेटली आपकी इंटर डिसिप्लिन रिसर्च तो हिस्ट्री के अंदर भी हो जाएगी, दो साल आप उसे पढ़ ले हो, ठीक है। और यहाँ पे बेनिफिट क्या है, देखो, provide the student with an alternative option for master, PG कर सकते हो, मास्टर डिग्री कर सकते हो, पीजी के अंदर जा सकते हो। Two Gs is any other discipline या subjects are required to pursue PG in corresponding discipline, ठीक है। अगर आप दो साल जी लेते हो अपने कॉलेजेस में, दो साल कंटिन्यू रखते हो, फॉर एग्जांपल मैंने हिस्ट्री कंटिन्यू रखी दो साल जी को, तो मैं आप पोस्ट ग्रेजुएशन कर सकता हूँ हिस्ट्री से, अगर मेरा इंटरेस्ट आ जाता है पॉलिटिकल साइंस के अंदर, ठीक है। तो अगर आपका, आप जो मतलब ज्योग्राफी ऑनर्स करो, ज्योग्राफी ऑनर्स के अंदर आपका इंटरेस्ट घट गया और हिस्ट्री ले रखी थी आपने जी के अंदर, आपका हिस्ट्री के अंदर है, तो आप पोस्ट ग्रेजुएशन कर सकते हो हिस्ट्री के अंदर, ठीक है। तो ये चीज़ें रहती हैं। और सबसे बड़ी एडवांटेज तो यही होता है कि आप एक नया एक्सप्लोर करते हो, क्योंकि आप कितना पढ़ोगे अरिस्टोटल, कितना पढ़ोगे प्लेटो, ठीक है, तो उससे हटकर भी आप एक अलग चीज़ें पढ़ सकते हो अगर आपका इंटरेस्ट है। जैसे काफ़ी बच्चों का इंटरेस्ट ज्योग्राफी में रहता है, ठीक है, तो ज्योग्राफी भी ले सकते हैं, लेकिन आपको जी जब ही मिलेगी जब आपका वहाँ डिपार्टमेंट मौजूद होगा। फॉर एग्जांपल देशबंधु कॉलेज के अंदर जैसे काफ़ी बच्चे कह रहे हैं कि सोशोलॉजी नहीं करवा रहे, ऐसा क्यों है? देखो वहाँ पे देखो जब भी कोई कोर्स कंटिन्यू करवाया जाता है, कोई सा भी हो, कोई सा भी, ठीक है, तो वहाँ पे पूरा एक डिपार्टमेंट, एक पूरी फैकल्टी लगती है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका अगर वहाँ उस कॉलेज में डिपार्टमेंट होगा जब भी आपको जी दी जाएगी। जैसे जी देशबंधु कॉलेज में सोशोलॉजी का डिपार्टमेंट नहीं है, चाहे वो क्योंकि सोशोलॉजी डिपार्टमेंट ही नहीं है, तो इस वजह से वहाँ दी ही नहीं जाती, क्योंकि जब डिपार्टमेंट होता है तो वहाँ पे फैकल्टी आएगी, फैकल्टी इतनी आपको एक जी के लिए तो नहीं लगाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें रहती हैं। अगर आपके कॉलेज में ज्योग्राफी जी के अंदर नहीं है तो शायद वहाँ डिपार्टमेंट नहीं है आपके कॉलेज में, तो ये चीज़ आपको पता लगाना है कि डिपार्टमेंट है या नहीं है, ठीक है। खैर मैं यहाँ बात कर लेता हूँ कोर्स कैसे मिलती है जी आपको। देखो जी आपको मेरिट बेस यहाँ लिखा है इन्होंने, मेरिट रेफर होती है ये वो, मेरिट कम प्रेफरेंस बेसिस, तो यहाँ ऐसा कुछ नहीं है। आपको एक सीधा सा गूगल फॉर्म मिलता है, उसमें से आपको जी के ऑप्शन मिलते हैं काफ़ी सारे, बारह तेरह पंद्रह सोलह जितने डिपार्टमेंट हैं। बस आपको अपने कोर्स से हटकर, यानी आप जियोलॉजी कर रहे हो तो बोटनी सेलेक्ट कर सकते हो या जो भी आपका मन है, लेकिन अपने कोर्स से हटकर कोई दूसरा कोर्स ही सेलेक्ट करोगे जी के अंदर, ये चीज़ याद रखो, ठीक है। अब यहाँ पर आपको क्या होता है, और यहाँ मैं बात करूँ बेस्ड ऑन इंटरेस्ट, आपका जो भी जिसमें इंटरेस्ट है वो सिलेक्ट करो। You have to choose four to five paper in order you to your preference, ठीक है। तो यहाँ पे आपको प्रेफरेंस दी जाती है। एक चीज़ मैं बता दूँ, जब मैं टू थाउजेंड ट्वेंटी में अपना एडमिशन लिया था देशबंधु कॉलेज के अंदर, तो वहाँ पे भी प्रेफरेंस आई थी। प्रेफरेंस देखो क्या होती है, अ, मेरे पास तीन प्रेफरेंस आई थी। आप प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग देखो होता क्या है, अ, जैसे मैंने जी में शायद हिस्ट्री ली थी फर्स्ट, और सेकंड जो मेरी प्रेफरेंस थी वो इकोनॉमिक्स थी, और थर्ड प्रेफरेंस में मैंने कुछ और, मुझे अभी याद नहीं है क्या थी, जो भी था। तो यहाँ पे मेरे को हिस्ट्री तो मिल गई थी। अब फॉर एग्जांपल हिस्ट्री के अंदर बच्चे पूरे फुल हो जाते हैं तो मेरे को सेकंड प्रेफरेंस दे दी जाती है इकोनॉमिक्स, ठीक है। तो आपकी तीन से चार प्रेफरेंस दी जाती है, और बहुत से कॉलेज चार से पाँच भी देते हैं, ठीक है। तो ये तो चार से पाँच ज़्यादा हो गया, वैसे मैं हर कॉलेज में तीन तो मैं मैक्सिमम तीन तो देते ही हैं, मतलब मिनिमम तीन तो देते हैं प्रेफरेंस, और मैक्सिमम पाँच या छः, ठीक है। तो इतनी प्रेफरेंस तो आपकी रहती है। प्रेफरेंस आपने इंटरेस्ट के हिसाब से चूज़ करना है। मेरा हिस्ट्री के बाद सेकंड प्रेफरेंस इसलिए इकोनॉमिक्स बड़ी फिल करी क्योंकि मेरा हिस्ट्री के बाद इकोनॉमिक्स में अच्छा खासा इंटरेस्ट था, ठीक है। तो मैंने हिस्ट्री तो मेरे को मिल गई थी, लेकिन बच्चे फुल हो जाते तो शायद मेरे को नहीं मिलती, फिर मेरे को सेकंड प्रेफरेंस दी जाती है, ठीक है। तो यहाँ वही है, आपको प्रीफ-, प्रेफरेंस के हिसाब से मिलती है, गूगल फॉर्म में आपको फिल करवाया जाता है ये सारी चीज़ें। और this paper will be selected among different paper floated all department other than your department, ठीक है। आपको दूसरे डिपार्टमेंट के चूज़ करना पड़ता है। देखो where, where you are enrolled in the college for studies, if you are enrolled B S C honours electronics, department of electronics will be your parent, your parent department. G can be selected by course offered by department other than electronics like mathematics. देखो यहाँ खुद बताया गया है, यानी आप बीएससी ऑनर्स इलेक्ट्रॉनिक्स से हटकर यानी मैथमेटिक्स जी में चूज़ करो, अपने डिपार्टमेंट से हटकर डिपार्टमेंट चूज़ करो। मैथमेटिक्स हो गई, केमिस्ट्री हो गई, कंप्यूटर साइंस हो गई, पॉलीमर साइंस हो गई, एटसेट्रा, ठीक है। जो आपका डिपार्टमेंट आपके कॉलेज में मौजूद है वो आप चूज़ कर सकते हो। तो एडवांटेज आपको पता चल गया होगा। होता क्या है, फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर में ही मैक्सिमम कॉलेज में जी चेंज होती है, ये चीज़ याद रखो। और फर्स्ट सेमेस्टर में, सेकंड सेमेस्टर में सेमेस्टर वाइज जी चेंज होती है कुछ कॉलेजेस में। मैंने मतलब मेरे जो ग्रुप बने हुए हैं तो मैंने देखा है कि काफ़ी बच्चे जो हैं अदर कॉलेज के हैं, ठीक है, मतलब उसमें अगर बीस से तीस, बीस से तीस कॉलेज के अदर अदर स्टूडेंट्स हैं, तो मेरे ख्याल से एक का मेरे पर कमेंट आया था कि मेरे कॉलेज में सेमेस्टर वाइज चेंज होती है, बाकी सब में ईयर वाइज होती है। मेरे खुद देशबंधु कॉलेज में ईयर वाइज जी चेंज होती है, ठीक है। तो जी का आपको एडवांटेज पता चल गया होगा, ठीक है। अपने डिपार्टमेंट से हटकर दूसरा डिपार्टमेंट जी में चूज़ करना, ये चीज़ याद रखना, यानी दूसरा सब्जेक्ट चूज़ करना, ठीक है। अगर आपने पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स कर रहे हो, जी में पॉलिटिकल साइंस ले ली दोबारा से, तो ये आपकी गलती हो जाएगी, your form is rejected. College definitely आप लोगों को बोलेगा, क्योंकि कॉलेज भी आप लोगों को एक अदर डिपार्टमेंट देता है ताकि आप लोग अपने इंटरेस्ट के हिसाब से और दूसरा सब्जेक्ट एक्सप्लोर कर सको, नई चीज़ें पढ़ सको उसमें, ठीक है। बाकी यही अपडेट थी। किसी की कोई क्वेरी है जी के रिगार्डिंग तो मेरे को इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो।